आज हम पढ़ेंगे वाटर साइकिल के बारे में। तो वाटर साइकिल क्या होता है? Water cycle is the continuous movement of water within the earth and atmosphere. Atmosphere और अर्थ के बीच में कॉन्टिन्यूअस मूवमेंट होती है water की, ठीक है। बीच में कोई भी ये जो मूवमेंट होती है ना, कभी भी रुकती नहीं है, कॉन्टिन्यूअस मूवमेंट है, इसीलिए इसे बोला गया है वाटर साइकिल। अब देखो जो वाटर साइकिल है ना, वाटर साइकिल के अंदर दो साइकिल इन्वॉल्व होते हैं। First is global water cycle and second one is biological water cycle. तो फर्स्ट है ग्लोबल वाटर साइकिल। देखो सभी को पता है कि जो सन है, सूरज है, उससे हमें क्या मिलती है? रोशनी मिलती है, हीट मिलती है, ठीक है। तो क्या होता है, जितना भी जो सी है, लेक्स है, रिवर्स है, उन सभी में water अवेलेबल होता है। अब जो सन की रोशनी जब इन सब पे पड़ेगी तो क्या होता है कि भाई ये पानी गर्म होके यानी कि भाप बन के ऊपर उड़ने लगता है। यही सुना है ना आपने, भाप बन के ऊपर उड़ने लगता है, यानी कि जो water है वो इवेपोरेट होना स्टार्ट हो जाता है। अब जब water इवेपोरेट होना स्टार्ट होता है तो क्या होता है, ये आसमान की तरफ जाता है, जो water वेपर है आसमान की तरफ जाते हैं, वहां पे क्या होता है, क्लाउड्स की फॉर्मेशन हो जाती है, बादल बन जाते हैं। बारिश होने से पहले आपने आसमान में बहुत सारे बादल चलते हुए देखे होंगे। उसके बाद क्या होता है, रेन होती है ना, रेन कहाँ कहाँ होती है, ओशियंस के ऊपर भी होती है, जो ग्राउंड्स होते हैं जैसे अपनी सड़क वगैरह होगी, पार्क्स वगैरह हो गए, हर जगह बारिश तो होती है, ठीक है। उसके बाद ये बारिश क्या होती है, जो ग्राउंड होते हैं ना, जैसे मिट्टी के ऊपर बारिश हुई, जैसे मान लीजिए जहाँ पर कोई सड़क वगैरह नहीं बनी हुई, सिर्फ मिट्टी के ग्राउंड है, सॉइल है जहाँ पे, वहां से क्या होता है कि जो पानी है वो अर्थ के अंदर परकोलेट कर जाता है, ठीक है। लेकिन क्या होता है, water जो ओशियन में चला गया, उसके बाद ग्राउंड जहाँ पे मिट्टी नहीं है वहां से क्या होता है, ड्रेन्स के थ्रू, नालों के थ्रू पानी कहाँ चला जाता है, पॉन्ड्स में, रिवर्स में, सी में चला जाता है। अब क्या होता है, जो पॉन्ड्स और, पॉन्ड्स और जो रिवर्स हैं उसके में क्या होता है, डीप में सॉइल होती है, वहां से भी कुछ जो water होता है वो परकोलेट कर जाता है सॉइल के अंदर, और वहां पे क्या एक परमानेंट जोन में पहुंच जाता है, और उस परमानेंट जोन में जाकर उस water को क्या बोलते हैं, ग्रेविटेशनल water, ठीक है। जो परमानेंट जोन में जो water स्टोर होता है उसे बोलते हैं ग्रेविटेशनल water. अब दूसरी तरफ क्या होता है, जो स्नो होती है, कुछ एरिया ऐसे होते हैं जहाँ पे स्नो, बर्फबारी होती है, बर्फ गिरती है, वहां से भी क्या होती है, जो स्नो होती है वो मेल्ट हो जाती है, मेल्ट होके क्या होता है, ग्राउंड पे ही आ जाती है। उसके बाद सेम पॉन्ड्स, रिवर और सी में वो पानी पहुंच जाता है। अब क्या है, इवेपोरेशन स्टार्ट कहाँ से हुआ था, सी से, लेक से, पॉन्ड से, और कहाँ से, जितनी भी रिवर्स होती हैं वहाँ से स्टार्ट हुआ था। उसके बाद क्या हुआ, बारिश वगैरह हुई, पानी फिर कहाँ पहुँच गया, इन्हीं water बॉडीज में पहुँच गया, सी में जो लेक्स थी और जो रिवर्स वगैरह थी वहाँ पे पहुँच गया, ठीक है। अब क्या है कि एनर्जी कहाँ से मिलती है, जो ये वाटर साइकिल चल रहा है इसको एनर्जी कहाँ से मिलती है, इसे मिलती है एनर्जी सनलाइट से। जैसे हमें एनर्जी बोलने के लिए, लिखने पढ़ने, दौड़ने के लिए, चलने के लिए एनर्जी कहाँ से मिलती है, फूड से। वैसे ही जो वाटर साइकिल है, इसकी जो मूवमेंट हो रही है उसे एनर्जी कहाँ से मिल रही है, सनलाइट से मिल रही है। तो हम कह सकते हैं कि जो वाटर साइकिल है The global water cycle involves the interchange between the earth surface and the atmosphere via precipitation and evaporation. ठीक है, हमने ग्लोबल water cycle तो पढ़ लिया, अब है biological water cycle. Biological water cycle में जो स्टार्टिंग पॉइंट है ना, मतलब जो बायोलॉजिकल वाटर जो साइकिल है उसका जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो है ग्रेविटेशनल वाटर। ठीक है, अब जो ग्रेविटेशनल वाटर है ये कहाँ पे प्रेजेंट है? ये अर्थ के नीचे ही प्रेजेंट है, मिट्टी के नीचे प्रेजेंट है। अब क्या होता है कि जो प्लांट्स होते हैं जिनको कभी पानी वानी नहीं मिलता, आपने देखा होगा रोड साइड में बहुत सारे प्लांट्स होते हैं जिनको हम पानी तो नहीं देते लेकिन फिर भी वो जिंदा है। कैसे हैं? क्योंकि जो वो वाटर है ना वो कहाँ से लेते हैं? जो सॉइल के नीचे से लेते हैं। उनकी जड़ें बहुत ज़्यादा गहरी डीप तक चली जाती हैं सॉइल की। उसके बाद क्या होता है, जो एनिमल्स होते हैं वो वाटर कहाँ से लेते हैं? लेक से, ठीक है, लेक से, पॉन्ड से, ठीक है। और जो जितने भी जो सी एनिमल्स होते हैं उनमें वाटर कहाँ से होता है? सी से ही मिलता है उनको भी वाटर। तो उसके बाद क्या होता है, मान लीजिए जब ये जो ये प्लांट्स और एनिमल्स होते हैं जब इनकी डेथ हो जाती है उसके बाद जो ये वाटर होता है उसका क्या होता है, ये जो वाटर होता है ना ये इवेपोरेट हो जाता है, ठीक है, इनकी बॉडी से इवेपोरेट हो जाता है और एंटर कर जाता है कहाँ पे, ग्लोबल water cycle में एंटर कर जाता है। ठीक है, ये बायोलॉजिकल water cycle है, इसका जो वाटर है वो ग्लोबल water cycle में एंटर कर जाएगा। देखो यहाँ एक चीज़ और है कि animal release the water into air by respiration in the form of vapours और टू सॉइल एज फ्लूइड एक्सक्रीशन। ठीक है, रेस्पिरेशन के टाइम भी वाटर वेपर्स हैं वो बाहर निकलते हैं। ठीक है, और क्या होता है, एक्सक्रीशन के टाइम पे हम यूरिन पास आउट करते हैं, एनिमल्स हैं वो यूरिन पास आउट करते हैं, वो कहाँ जाता है, सारा सॉइल में ही चला जाता है। और जो प्लांट्स होते हैं वो ट्रांसपीरेशन की प्रोसेस के थ्रू बहुत सारा जो वाटर है वो इवेपोरेट कर देते हैं। ठीक है, अब क्या होता है, जो water vapours thus formed enter into the global water cycle and forms clouds. ठीक है, रेस्पिरेशन के थ्रू जो वाटर वेपर्स थे, जो फ्लूइड एक्सक्रीशन था और जो ट्रांसपीरेशन के प्लांट्स के थ्रू जो ट्रांसपीरेशन हुआ था, उसके जो सभी के वाटर वेपर्स हैं वो सब कहाँ एंटर कर गए, ग्लोबल water cycle में। ठीक है, अब ग्लोबल water cycle में तो आपको पता है फिर क्या प्रोसेस थी कि आगे जो क्लाउड्स थी उनकी फॉर्मेशन होगी, फिर रेन होगी, फिर से जो वाटर है कहाँ चला जाएगा, सॉइल में चला जाएगा, सी, पॉन्ड्स और रिवर्स में चला जाएगा। तो हम कह सकते हैं ना कि there is exchange between the global water cycle and biological water cycle. ठीक है, आपको ये भी पता चल गया कि जो ग्लोबल water cycle था और बायोलॉजिकल water cycle था उनके बीच में कैसे कनेक्शन बन रहा है। ठीक है, अब है इंपॉर्टेंस ऑफ water cycle. यहाँ पे water cycle लिखना है, ठीक है, क्योंकि इंपॉर्टेंस ऑफ वाटर की तो बहुत सारी इंपॉर्टेंस है, लेकिन हम यहाँ बात कर रहे हैं water cycle की। ठीक है, the water cycle is the greatest natural process which plays a significant role in the continuous movement of water on, above and below the surface of earth. देखो ये सिग्निफिकेंट रो, रोल प्ले करता है किसमें, continuous movement of water On the earth, above the earth and below the surface of the earth. ठीक है, सेकंड है the water cycle plays an important role in ensuring the availability of water for all living organisms including plants, animals, humans and the other living species. ठीक है, थर्ड है the water cycle is an important biogeochemicalcycle on the earth for the maintenance of life. देखो water नहीं होगा तो लाइफ नहीं है, ठीक है, water है तो ही लाइफ है। तो क्या है, जो अगर water की मूवमेंट रहेगी, कॉन्टिन्यूस मूवमेंट रहेगी तो ही जो है लाइफ है अर्थ पे, वरना लाइफ नहीं है। तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि जो water cycle है वो इम्पॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि वो लाइफ को मेंटेन करता है। ठीक है, फोर्थ है it is also involve in maintaining aquatic ecosystem. देखो एक्वेटिक इकोसिस्टम बहुत बड़ा है, जितने भी जो इट्स सी देखो 75% ऑफ अर्थ है वो water से कवर है, तो उसके अंदर जो एक्वेटिक एनिमल होते हैं ना वो प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, तो हम कह सकते हैं ना कि ये मेंटेन करता है एक्वेटिक इकोसिस्टम को भी।